सो गाइज, आप लोग को पता ही है कि मैं हमेशा आप लोग के लिए न्यू न्यू एडिटिंग कंटेंट ढूंढ ढूंढ के लाता रहता हूँ। और आज जो हम आप लोग को सिखाने वाले हैं उसका नाम है love fire creative photo editing. और इसका ओरिजिनल फोटो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग पहले कैसा था, और इस तरह का फोटो को एडिट करने के बाद आप लोग खुद कमेंट में बताओ कैसा दिख रहा है इस तरह का photo editing. और इस एडिटिंग को आज हम आप लोग को सिर्फ और सिर्फ snapseed ऐप के अंदर सिखा दूंगा, वो भी बहुत ही कम टाइम में। तो प्लीज आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखो, आप लोग छोड़ के भाग जाते हो यार, इसलिए आप लोग अच्छे तरह से समझ नहीं पाते हो। और यदि आप लोग को ये एडिटिंग पसंद आती है उसके बाद वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए ज्यादा बात नहीं बनाते हैं, ले चलते हैं आप लोग को अपने फोन के स्क्रीन पे। तो मेरे भाई सबसे पहले तो आप लोग ध्यान से देखते रहिए वीडियो को, जरा सा भी मिस नहीं करना है, मैंने आप लोग को पहले भी बता दिया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप लोग को ओरिजिनल फोटो को गैलरी से ओपन करके इसको शेयर कर देना होगा डायरेक्ट snapseed ऐप के अंदर, ठीक है। और जो भी काम आप लोग को बताता हूँ वो ध्यान से सुनते रहिएगा और ध्यान से देखते रहिएगा मेरे भाई, आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले snapseed ऐप में इस फोटो को हम कर लेंगे ओपन, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो snapseed में ये फोटो ओपन हो चुका है। अगेन आप लोग को यहाँ से क्या क्या करना होगा ये भी आप लोग अच्छे तरह से सुनते रहिए, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, आप लोग को यहाँ पे एक पेंसिल वाला ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद अगेन आप लोग को क्या करना होगा, एक सिलेक्टिव टूल का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको क्या करेंगे, अपने स्किन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। और ध्यान रखिएगा इस बात को, जो भी स्किन आपका डार्क हो उसको अच्छा तरह से सिलेक्ट कीजिएगा और साइज को छोटा करके और फिंगर को राइट की ओर खींचते हुए ब्राइटनेस को बढ़ा लेंगे और सिचुएशन को यहाँ पे हल्का माइनस करेंगे, जैसे कि -18 के राउंड। उसके बाद अगेन आप लोग को फिर से यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और ये भी काम मतलब सेम सेम काम दूसरे जगह पे जहाँ पे हमारा स्किन दिख रहा हो वहां पे कर लेंगे बहुत ही आराम आराम से। और एक बार तो ये काम कर ही लेंगे। उसके बाद आप लोग को फिर से क्या करना होगा, फिर से जाना होगा टूल्स वाले ऑप्शन पे ही, ठीक है। यहाँ पे जाएंगे और जाने के बाद इस बार क्या करेंगे, फिर से सिलेक्टिव वाले ऑप्शन पे जाके और जहाँ पे ज्यादा डार्क वाला एरिया होगा उसको सिलेक्ट करके मतलब साइज को छोटा कर लीजिएगा और फिंगर को राइट की ओर खींचते हुए ब्राइटनेस को बढ़ा लेंगे, ठीक है भाई। उसके बाद फिर से कर देंगे डन, तो वो भी जगह एकदम अच्छे तरह से गोरा हो जाएगा। उसके बाद देख सकते हो इतना सारा काम हो चुका है इसमें, मतलब अभी थोड़ा ही काम हुआ है। उसके बाद अगेन फिर से पेंसिल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद इस बार हम जाएंगे, एक ऑप्शन मिल जाता है आप लोग को यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट का, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद नीचे 4-5 ऑप्शन शो हो जाएगा, लेकिन आप लोग को ये डार्क वाला एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे क्लिक करके रखेंगे और रखने के बाद आप लोग को फिर से यहाँ से कर देना होगा डन, ठीक है। डन कर देंगे तो पूरा फोटो ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएगा, लेकिन इसको एडजस्ट करना होगा। तो यहाँ पे क्रॉस थ्री वाले ऑप्शन पे जाके और यहाँ पे जाएंगे व्यू एडिट वाले ऑप्शन पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है व्यू एडिट का, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट का ऑप्शन मतलब फाइल मिल जाएगा, सबसे ऊपर में क्लिक करके उस पर, और यहाँ पे बीच में एडिट वाले ऑप्शन पे कर देंगे हम फिर से क्लिक, ठीक है। और यहाँ पे फोटो पहले जैसा हो जाएगा फिर से, लेकिन आप लोग को लेफ्ट साइड में यहाँ से इन्वर्ट से कर देना है इन्वर्ट। और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ब्लैक एंड व्हाइट जीरो रहना चाहिए पूरा। उसके बाद इसको कहाँ से इरेज कर लेंगे, तो इसको स्किन और अपने बाल पर से इरेज कर लीजिएगा ये ब्लैक एंड व्हाइट इफेक्ट को। और मान लीजिए कि ये बैकग्राउंड में भी इरेज हो जाता है, तो उसको ठीक करने के लिए जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये बैकग्राउंड में इरेज हो चुका है गलती से, इसको ठीक करने के लिए ब्लैक एंड व्हाइट को पूरा 100 करके और जहाँ पे खराब हो जाएगा वहाँ पे फिर से इसको अप्लाई करके और फिर से ब्लैक एंड व्हाइट को जीरो करके और अपने काम पे लग जाइएगा, यानी अपने स्किन पर से अच्छे तरह से इरेज कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम इसको थोड़ा जल्दी जल्दी में कर लेते हैं ताकि वीडियो हमारा ज़्यादा लंबा ना हो, तो आप लोग ध्यान से देखते रहिए। और ये काम कंप्लीट हो जाएगा तो स्किन पर से black and white effect erase हो जाएगा। उसके बाद फिर से कर देंगे डन। और डन करने के बाद इस बार क्या करना होगा, एक बार हमको यहाँ पे बैक वाले ऑप्शन से इसको कर देंगे बैक, तो ये काम सेव हो जाएगा एकदम अच्छे तरह से। अगेन आप लोग को क्या करना होगा, फिर से आप लोग को पेंसिल वाले ऑप्शन पे ही जाना है और जाने के बाद इस बार हम जाएंगे यहाँ पे ट्यून इमेज वाले ऑप्शन पे, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और सबसे नीचे कीजिएगा, ठीक है, अपने फिंगर को ऊपर की ओर खींचते हैं और वार्मथ वाला जो ऑप्शन मिल जाता है इसको पूरा +100 कर दीजिएगा, मतलब पूरा पीला पीला। उसके बाद फिर से कर देंगे डन। और डन करने के बाद अगेन आप लोग को फिर से क्रॉस तीर वाले ऑप्शन पे ही जाना होगा इसको एडजस्ट करने के लिए। तो फिर से वही सेम काम करेंगे, फिर से जाएंगे व्यू एडिट वाले ऑप्शन पे और फिर से सबसे ऊपर में इस बार मिल जाएगा ट्यून इमेज का ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करके और बीच में एडिट वाले ऑप्शन पे कर दीजिएगा क्लिक, ठीक है। और इसको भी सेम काम करेंगे, यहाँ से कर देंगे इन्वर्ट। और इन्वर्ट करने के बाद यहाँ पे ट्यून इमेज को पूरा जीरो कर लीजिएगा, ये रहा ट्यून इमेज, इसको पूरा जीरो कर लेते हैं। उसके बाद इसको भी सेम टू सेम अपने बाल और अपने स्किन पर से इरेज कर लेंगे बहुत ही आराम आराम से। और फिर से ये भी काम हो चुका है एकदम अच्छे तरह से कंप्लीट। अगेन आप लोग को फिर से कर देना होगा डन। और डन करने के बाद एक बार तो बैक यहाँ से करेंगे, ठीक है, यहाँ से बैक कर देंगे। और बैक करने के बाद देख सकते हो इतना सारा काम हो चुका है। अगेन फिर से पेंसिल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और इस बार हम जाएंगे कहाँ पे, सबसे नीचे कीजिएगा और ये डबल एक्सपोजर का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करके। और अभी क्या करेंगे, यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन आप लोग को ओपन इमेज यानी एड फोटो वाला ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करके। और सबसे पहले तो हम अभी ऐड कर लेंगे एक रेड कलर का बैकग्राउंड को, ठीक है। तो ये रहा रेड कलर का बैकग्राउंड और जो भी बैकग्राउंड PNG का यूज करूंगा सारा का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है। और इसको स्टाइल वाले ऑप्शन पे जाके और यहाँ से कर देंगे हम लाइटन, ठीक है। लाइटन कर दीजिएगा तो पूरा फोटो रेड हो जाएगा। उसके बाद फिर से कर देंगे डन। और डन करने के बाद इसको भी एडजस्ट करने के लिए सेम काम करेंगे, यहाँ पे क्रॉस तीर वाले ऑप्शन पे जाके व्यू एडिट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और जाने के बाद इस बार जाएंगे सबसे ऊपर में डबल एक्सपोजर का फाइल मिल जाता है, यहाँ पे क्लिक करके और बीच में एडिट वाले ऑप्शन पे कर दीजिएगा क्लिक। और अभी ध्यान से देखते रहिए, आप लोग को डबल एक्सपोजर को यहाँ पे पूरा जीरो मतलब 100 कर देना है, जीरो रहेगा तो। उसके बाद इसको कहाँ पे अप्लाई करना है, तो इसको सिर्फ और सिर्फ अपने शर्ट पे अप्लाई करेंगे। मान लीजिए कि आपका यहाँ पे टी शर्ट भी है तो उस पर भी अप्लाई करेंगे तो टी शर्ट का भी कलर एकदम अच्छी तरह से चेंज हो जाएगा, ठीक है। और ये करने में तो आप लोग को कोई जल्दीबाजी मतलब ज़्यादा जल्दीबाजी तो करना ही नहीं है, क्योंकि ये काम आप लोग को बहुत ही आराम आराम से करना होगा। तो चलिए हम इसको भी थोड़ा जल्दी जल्दी में कर लेते हैं, उसके बाद हम आगे आप लोग को बताते हैं। और गाइज आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो कि फोटो धीरे धीरे और भी ज़्यादा अच्छा होते जा रहा है। उसके बाद फिर से कर देंगे डन, और डन करने के बाद एक बार हम फिर से यहाँ से कर देंगे बैक, ठीक है। और इतना सारा काम हो चुका है। अगेन इस बार क्या करेंगे, फिर से आप लोग को जाना होगा पेंसिल यानी टूल्स वाले ऑप्शन पे ही, ठीक है। यहाँ पे जाएंगे और इस बार हम फिर से जाएंगे डबल एक्सपोजर वाले ऑप्शन पे और फिर से जाएंगे हम ओपन इमेज वाले ऑप्शन पे, ठीक है। ये रहा ओपन इमेज का ऑप्शन, यहाँ पे जाएंगे और जाने के बाद इस बार हम क्या करेंगे, वही लव फायर का जो PNG है इसको लेके ऐड कर लेंगे। और ऐड करने के बाद बीच में यहाँ पे स्टाइल वाले ऑप्शन पे जाके इस बार हम कर देंगे लाइट एंड, ठीक है। तो PNG एकदम अच्छे तरह से दिखने लगेगा। उसके बाद फिर से कर देंगे डन, और डन करने के बाद देख सकते हो फाइनली यहाँ पे PNG एकदम अच्छे तरह से लग चुका है। उसके बाद फिर से पेंसिल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और फिर से डबल एक्सपोजर पे जाएंगे और फिर से सेम काम करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और इस बार हम क्या करेंगे, एक लाइट PNG को हम ऐड करेंगे इस फोटो पे, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा अगर अपने फोटो के साइड में रख देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ऐड करके स्टाइल वाले ऑप्शन पे जाके और इसको भी कर देंगे हम लाइट एंड, और इसको छोटा कीजिएगा, ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। और छोटा करके अपने फोटो के किसी भी साइड में एक पार्ट से रख दीजिएगा तो काफ़ी अच्छा रहेगा। उसके बाद डन कर देंगे और डन करने के बाद बिफोर और यहाँ पे देख सकते हो फोटो आफ्टर फोटो में अब तक कितना ज़्यादा चेंजिंग आ चुका है इतना कम टाइम में, यानी 6 से 7 मिनट में इस तरह का फोटो आप लोग एकदम अच्छे तरह से एडिट कर सकते हो। और शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो फोटो एकदम बेस्ट क्वालिटी में गैलरी में सेव होके आ जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आप लोग को ये एडिटिंग समझ में आ गई होगी, और यदि आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ अपने भाई को सपोर्ट करें यार, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।